Hello everyone, I am Lokesh and welcome back to the channel. So जैसा कि दोस्तों मैंने आपको कल रात को टेलीग्राम चैनल पे एक अपडेट दिया था कि InfyTQ का एक इंपॉर्टेंट अपडेट है, मैं आप सभी को बताने वाला हूँ। पर दोस्तों आज वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं कुछ बातें आप सभी के साथ डिस्कस करना चाहता हूँ। आज ही मेरे फैमिली मेम्बर में एक फैमिली मेम्बर कोविड पॉजिटिव हैं, तो आज ही हमें उसके उनके बारे में पता चला है। इसी के साथ साथ दोस्तों इस टफ टाइम में मुझे आप सभी का सपोर्ट चाहिए और आप सब वीडियो लेट हुई है उसके लिए मैं सॉरी बोलना चाहता हूँ। इसी के साथ साथ मैं अभी थोड़े ही दिन तक जितने भी इम्पोर्टेंट अपडेट रहेंगे वो ही आप सभी के साथ शेयर कर पाऊँगा, क्योंकि अभी इस टफ टाइम में मुझे फैमिली को भी टाइम देना बहुत ज़रूरी है दोस्तों, और आप सभी के लिए भी जितने इम्पोर्टेंट अपडेट है आप सभी को बताना है। तो दोस्तों मैं आपको एक चीज़ बताना चाहता हूँ, आप सभी का आज तक जितना भी सपोर्ट मिला है उसके लिए बहुत बहुत thank you. आप सभी के इस सपोर्ट के कारण ही आ, मैंने हिम्मत नहीं खोई है और इस टफ टाइम में भी मैं सारी चीज़ें अच्छे से मैनेज कर लूँगा। इसी के साथ साथ दोस्तों मैं आपको बताना चाहता हूँ, अभी कोविड की सिचुएशन बहुत ही ज़्यादा ख़राब है, जैसा कि हम सभी जानते हैं। तो आप अपने घर पे रहें, सुरक्षित रहें। और इस वीडियो के माध्यम से मैं आपको यही बोलना चाहूँगा कि यहाँ पे आ, हमें बिल्कुल भी मींड माइंड से बिल्कुल टेंशन नहीं लेना है, और आप सभी के सपोर्ट के कारण ही मैं यहाँ पे बिल्कुल टेंशन नहीं ले रहा हूँ और अच्छे से जितने भी अपडेट्स है आप सभी को बताऊँगा। यही बात बोलनी थी, अब वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों का कल रात को एक कैंडिडेट की तरफ से मुझे इंस्टाग्राम पे बताया गया कि सर Advantage Round और फाइनल राउंड के बीच में कोई एक ऐसी बात है जो शायद कुछ गलती हो रही है इसमें, तो एक बार आप उसे चेक कीजिए। और उस बात को मैंने चेक किया और मैं कैंडिडेट को thank you बोलना चाहता हूँ कि आपने मुझे बताया कल इंस्टाग्राम पे कि किस टाइप से ये इम्पोर्टेंट अपडेट हम सभी के लिए जानना बहुत ही इम्पोर्टेंट है। आज की इस वीडियो का मेन इम्पोर्टेंट टॉपिक भी यही है कि Advantage Round और फाइनल राउंड इंटरव्यू का कोई कनेक्शन नहीं है। ये सबसे बड़ा इंपॉर्टेंट अपडेट है। फाइनल राउंड का रिजल्ट कब आएगा, बहुत दिन हो गए हैं, और ये लेट क्यों हो रहा है इसके पीछे भी मैं आपको रीज़न बताने वाला हूँ। Advantage Round ऑप्शनल कंसेप्ट क्या है और ये डिफरेंट क्यों है। मैं आप सभी को सॉरी बोलना चाहता हूँ इस सिली मिस्टेक के लिए, क्योंकि ये एक नया अपडेट है और 2021 बैच तक ये कुछ नए पुराना पैटर्न चलता था और अभी ये कुछ नया पैटर्न आया है। और मैं आप सभी को बोलना चाहता हूँ thanks all of you for support, जैसा कि मैंने आपको पहले बता दिया। अब दोस्तों हम सबसे पहले सारे सारे Points डिस्कस करते हैं। अब एक चीज़ मैं आपको बताना चाहता हूँ, ठीक है। देखिए मैंने आपको क्या बताया था, मैं एक काम करता हूँ, मैं यहाँ पे पेंट ब्रश ओपन कर लेता हूँ जिससे कि हमें आ, समझने में कोई भी दिक्कत नहीं आएगी। अब दोस्तों मैंने आपको यहाँ पे सबसे पहले क्या बताया था जब शुरुआत में कि यहाँ पे आ, ये क्वालिफायर राउंड है, ठीक है, और ये फाइनल राउंड है। इसके बाद आपका रहता है Advantage Round.
यहाँ पे मैंने काफ़ी सारी वीडियोस में आपको ये बोला था कि अगर आप फाइनल राउंड क्लियर कर लेते हैं, ठीक है, तो आपका क्या होगा, सिस्टम इंजीनियर का सिस्टम इंजीनियर पोस्ट के लिए आपका इंटरव्यू होगा। अगर आप ये क्लियर करते तो आपको Advantage Round की क्या मिलेगी, अपॉर्चुनिटी मिलेगी। पर दोस्तों ये मिस्टेक थी क्योंकि 2021 बैच तक ऐसा होता था। यहाँ पे अभी InfyTQ की वेबसाइट पे हम चलते हैं, यहाँ पे अब यहाँ पे उन्होंने कुछ यहाँ पे infosys टीम की तरफ से सिर्फ ये मेंशन किया गया था कि अगर आप स्कोर करते 65% और मोर, आपको रिसीव होगा एक सर्टिफिकेट और आपको इंटरव्यू अपॉर्चुनिटी मिलेगी, behavioural interview for systems engineer role at Infosys. अब Advantage Round की बात करूँ तो ये एक ऑप्शनल राउंड है। अब मैं आपको फ्रिक्वेंटली आस्क्ड क्वेश्चन में लेके चलता हूँ और एक बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट बताता हूँ जो कि हम सभी को जानना जरूरी है। देखिए दोस्तों, यहाँ पे आप देखिए, infosys what happens after once the Infosys certification final round is over. देखिए आपका जैसे ही फाइनल राउंड का रिजल्ट आएगा और आपने फाइनल राउंड क्लियर कर लिया, इंपॉर्टेंट अपडेट क्या है अब मैं आपको बताता हूँ। देखिए आपका फाइनल राउंड का रिजल्ट आया, मैं इसे थोड़ा बड़ा कर लेता हूँ जिससे कि ये जल्दी हो जाए। दोस्तों मैं आप सभी को बताना चाहता हूँ ये बहुत ही इंपॉर्टेंट अपडेट है, इसलिए आप वीडियो में बने रहिएगा क्योंकि आपको यहाँ पे जानना बहुत ज़रूरी है इसके बारे में, ठीक है। देखिए अब यहाँ पे आपका अपडेट क्या है, आप ये फाइनल राउंड है, ठीक है। अब ये दोस्तों फाइनल राउंड जो है, फाइनल राउंड में मैं आपको एक चीज़ बताना चाहता हूँ कि फाइनल राउंड में अगर आपने फाइनल राउंड क्लियर कर लिया तो यहाँ पे मैंने आपको क्या बताया था कि अगर आप फाइनल राउंड करेंगे तो एक तो आपको इंटरव्यू अपॉर्चुनिटी मिलेगी सिस्टम इंजीनियर रोल के लिए, ठीक है। और यहाँ पे अगर आप ये क्लियर करते हैं इंटरव्यू तो आपको Advantage Round पर नहीं दोस्तों, अगर आप फाइनल राउंड क्लियर करेंगे तो आपको दो अपॉर्चुनिटी मिलेगी, एक तो सिस्टम इंजीनियर का इंटरव्यू अपॉर्चुनिटी मिल रही है और Advantage Round जो है उसमें भी आप पार्टिसिपेट कर सकते हैं, ठीक है। यहाँ पे एक पॉइंट आराम से पढ़िए कि Infosys will communicate your result final round. अगर आपने 65% या उससे ज़्यादा बना लिए फाइनल राउंड में तो आपको infosys सर्टिफिकेशन सर्टिफिकेट मिलेगा और आप उससे अपीयर हो सकते हैं behavioural interview systems engineer role at Infosys, और आपको ऑप्शन मिलेगा कि आप Infosys certification advantage round test दे दें। ये इंपॉर्टेंट अपडेट है। यहाँ पे आपको ध्यान रखना है कि अगर आपके 65% बन गए फाइनल राउंड में तो आप Advantage Round के लिए एलिजिबल हो जाएंगे, इंटरव्यू का कोई कंसेप्ट ही नहीं है यहाँ पे, ठीक है। एक बात आप यहाँ पे ध्यान से ध्यान रखिए। तो यही एक इंपॉर्टेंट अपडेट है सबसे बड़ा कि आपने फाइनल राउंड दिया, फाइनल राउंड के बाद आपको आप अपीयर हो सकते हैं बिहेवियरल इंटरव्यू में। Advantage Round ऑप्शनल राउंड है, आप सभी के लिए ऑप्शनल राउंड है, ठीक है। अगर आप इसमें देना चाहते हैं एग्जाम तो आप देंगे, तो अगर आप इसमें सिलेक्ट हो जाते हैं तो आपको बड़ी पोस्ट मिलेगी, पावर प्रोग्रामर और डिजिटल स्पेशलिस्ट इंजीनियर। पर आप अगर सिलेक्ट नहीं हो पाते हैं तो कोई दिक्कत नहीं है, सिस्टम इंजीनियर वाला जो इंटरव्यू है वो तो आपका होगा। तो अब मैं आपको यहाँ पे एक चीज़ बताना चाहता हूँ कि पहला हमारा इंपॉर्टेंट अपडेट डिस्कस हो गया कि Advantage Round और फाइनल राउंड के इंटरव्यू का कोई कनेक्शन नहीं है। आपने अगर फाइनल राउंड क्लियर कर लिया, मतलब मान लीजिए रिजल्ट अभी 29 मई को भी आया या कल आया, आज रात को आया या कभी भी आया, तो इसका कोई कनेक्शन नहीं है कि आपका इंटरव्यू होगा, आप उसे क्लियर करेंगे तभी आप Advantage Round में जा पाएंगे। ये 2021 बैच के लिए एप्लीकेबल था, 2022 बैच के लिए एप्लीकेबल नहीं है। सेकेंड पॉइंट है फाइनल राउंड का रिजल्ट कब, बहुत दिन हो गए हैं और ये क्यों लेट हो रहा है। देखिए दोस्तों, फाइनल राउंड का रिजल्ट एकदम से आएगा क्योंकि अब कोई कनेक्शन ही नहीं है। मैं आपको एक चीज़ बताता हूँ, अब आप यहाँ पे समझ गए होंगे कि फाइनल राउंड और इंटरव्यू का कोई कनेक्शन नहीं है। आपका अगर जैसे ही फाइनल राउंड का रिजल्ट आया, मान लीजिए आप 28 को आया, 29 को आया या आज रात को ही आ गया, तो आपको इंटरव्यू देने की कोई ज़रूरत नहीं है। मतलब आपको ऑप्शन मिल जाएगा कि आप Advantage Round भी दे सकते हैं, ये एक ऑप्शनल राउंड है। बाकी आपको बिहेवियरल, फिर बाद में वो जो आपका सिस्टम इंजीनियर का इंटरव्यू होगा वो अलग से होगा। ठीक है दोस्तों, Advantage Round ऑप्शनल कंसेप्ट मैंने आपको समझा दिया और ये क्यों डिफरेंट है ये भी बता दिया है। इस सिली मिस्टेक के लिए मैं आप सभी से सॉरी बोलना चाहता हूँ, क्योंकि मैं आप सभी को एक genuine information प्रोवाइड करवाना चाहता हूँ। इसी के साथ साथ काफ़ी सारी वीडियोस में मैंने आपको ये बताया होगा कि ये एक सिली मिस्टेक है, तो इसके लिए मैं आपको सॉरी बोलना चाहता हूँ। ये नए न्यू अपडेट मैंने बता दिया है, एक कैंडिडेट की तरफ से मुझे इन्फॉर्म किया गया था, मैंने मेरी टीम से बात करी, हमने सब कुछ देखा और हमें पता चला। और थैंक यू सो मच आप सभी के सपोर्ट के लिए। और जो भी इंपॉर्टेंट अपडेट रहेगा मैं आपको वीडियो में बताते रहूँगा। Thanks for watching the video. अगर इसमें और कोई भी डाउट आ रहा है तो आप मुझसे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं।